हेलो एबरिवन मेरा नाम है रिशाब गुपता और मैंने नीट्यू जी 2022 में स्पोर किया है 642 तो अबेसलिए इसके लिए आस्ट यर मेरा स्पोर था 444 और उसके बाद मैं बहुत डाउट पो लो गया था कि क्या करूं ड्रॉप लूँ ना लूँ क्या करूं बहुत रिलेटे मैं बहुत रिलेशन आके आपका सपना पूरा हो गया आवा चुके हो अपने ड्रीम कॉलेज में तो मैंने मैंने कंगर्चुलेशन काहां से प्रिक्रेशन किया था आपने अन्लाइन क्लासेस में डिस्रैक्शन की दिक्कत है जैसे कि कि महां लोग फोन से क्लास कर रहा है रिल मोटिपिकिस्टीटीटीटीटीशन आ गया वह भी डिस्ट्रैक्श में के साइक पूस देखने तो को सकते-कते पने लिया था लास्ट यर और बहुत सारे चाल ज़या जुनका निगल जाता यह अचानक छे बाद देते हैं जैसे मैं सोल अगंटे पढ़ाही करता था डिश्राइटिंग होता था था और दूसे दूसे शहरों में भी पर यह है कि अच्छिम्म आपने कितना ना ताइम पर एग सेटिंग के बात करें तो रायके शाथ मतलब टोटल डे की बाद फिर एक दिन में क्लासेश चोड़के आठ गंटे क्लासेश जैसे फिर चार गंटे को मतलब मैक्स तो मैक्स आप 14 गंटे से यादा नी कोड़ें नहीं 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 और आपको निकालने में दूसरा लगी हां और फानेली आप अपने अपने तोटली लिया था लास्ते है उसके पहले कि आपने अफ्र आग बिलिया था नहीं उसके पहले जैसे कि दोलाग सब्स्क्राइबर वाले आपके पास आयते और आपने मना कर दिया किसे इतने जगते मिलने हैं और मेरा जैसे मैं भी प्रिपेशन तरहा हूँ ठीक है और मैं भी दल्ली में हूँ पच्छों को बहुत सारी दिकते आती है जैसे कभी वो पढ़ाई करते हैं तो एक सीटिंग में जादा दिर पढ़ाते हैं जैसे मैं मेरे सीन क्या हुआ था लास् है नहीं बिलांट प्रेश कि अगर अगरांट करोगी जाओगा वो हमेशा पाई लफ होते श्वादवार स्थार्टिंग में माइंड फ्रेश है अच्छे से फोकस से पढ़ाई और लास्ट में फिर तुमको वह हमेशा फोकस हिलेगा हमेशा तुमें लगेगा ब्रिण पर क्यों होगी तब जल्दी खतम हो कब मैं जहूं हो देखा था कि आपका अनेकाड़मी के साथ इंटरव्य हुगा उस पे क्या आप एक टीचर के साथ एस तक थे या टीचर आपने बीच-बीच में चेंड लिए नहीं मैं एक बैच के साथ बैच के साथ जैसे उसका टाइमिंग होता है तो आप चार टीचर से पढ़ाई कर रहते या चार टीचर तो उसमें उनके बैच टाइमिंग टिक्स के इससे फायता मुझे यह वा कि मुझे अपना शेडियूल दिन रहता है कुछ एक्सराइजेस जी मुझा आप करते तो नहीं मैं शाम में केलने जाते हैं मतलब आप साइड आप प्रिफर करते हैं कोई जैसे खुछ प्लेट कर चकता है तो इसके बाद आपने पेपर दिया फोड़ी से चुप हो गई और लास्ट ली आप एक एक ड्रॉप लिए अनकाडमी के साथ आपने पढ़ाई की और पानली आ चुपाईल करें सब कुछ देखने क आप बच्चेयों क्या पताना चाहोगे कि कैसे पढ़ाई करनी चाहिए क्या है क्योंकि देखो आप यूट्यूब पे जाओगे तो बहुत कुछ हैसा मिलेगा कि एक मेने में हम नीट क्लियर करें दो मेने नीट करें बहुत सारी चीज़े होंगी जो कि reality से उसका कोई प्रणिंग लोगे चीज़े होती ती और एक गुरुपल लूगे उसके अधिए उसके अलावे हमारे पस टाइम भी मिल पाता था बिल्व भी हम से अधिकर पाता था बहुत सारी मीडिया है कि तूबी अने देखा तो बिल्कुल हैरान हो गया क्योंकि हम साथ में रूमेट ह अधिकर हमने बहुत कुछ सेयर किया था हम साथ में पढ़ते थे नाइट स्टड़ी भी करते थे लेकिन कुछ सचाई से कोई तालुकात नहीं था क्योंकि जैसे जो भी रिटेन होता है जो भी चार्ट दे देते हैं कि हाँ आप दो गंटे पढ़ाई करो तो आपका पूरा ह हो जाए क्या आपके लाइफ में ऐसा पुछ तो नहीं हो आप मतलब फर्स टेर में नहीं आप तो आप्लोड वह जैसे अपलोड वह ते तॉपर शेडिल प्र उन्होंने बताया पिर उन्होंने ट्राय किया मैंने कैसे वह नहीं हो लास्ली मुझे यही समझाए कि अपने से जब तक नहीं बनाओगे तब तक कुछ नहीं हो सकता क्योंकि वो टॉपर उस टॉपर का शेडियूल इसलिए कि उसकी लाइफस्टाइल वैसी है बहुत कुछ मैच करता है और बहुत कुछ मैच करता है मतलब क्या आपने कभी अपनी स्लीप साइकल भी ख़राग की थी पढ़ाई के लिए स्लीप साइकल स्लीप मेरे लिए बहुत जादा इंपोर्टेंटी मतलब मैं 6-7 घंटे सोता था पर वह पक्ता फुल स्लीप कोई डिस्टरबेंस नहीं तरहिए जैसे मैं अभी खुदी डॉक्र से फ्रिस्केप्टर हूं लास्ट्री में गया था तो मेरा स्लीप साइकल बिल अब अब इसके लिए कुछ पता सकते हैं जैसे हम लोगों पढ़ाया जाता है बॉडी को ठीक है तो वह बच्पन से जैसे हम रात में सोते हैं दिन में जटकें तो बॉडी उसे साब से ट्रेंड हो जाती है कि उसे रात में रिपैर करना है उसे जितने भी वेटर हो हैं जो अब अगर हम जैसे तुरंट में कुछ क्लासिस के वज़े से अपनी स्वीप साइकल खराब करते हैं तब रात में जब रिपैर का टाइम है तब हम जग रहें और दोपैर में जब प्रोड़क्टिविटी का टाइम है तो हम सो रहें तो ब्रेन के लिए अच्छली टाइम जो है वो सोनी के लिए सब्सक्राइब जैसे भी उनका शेडियूल है बच्पन से उसको अक्तर हम जैसे आपको पता है कि मौर्णिंग टाइम ही स्कूल होती है और तो हम रात में सोते हैं जैसे बच्चे कोटा जाते हैं और डली जाते हैं जो भी आप बड़े-बड टेश देखा था कि हम रात में 3 बजह तक पढ़ आते हैं 3 बजह के बाद क्यूंक्य हम बाहर जाते हैं तो हमारे पास परण्स नहीं होते हैं हम 10 मिनट के लिए कोई सोचल मेडिया पर जाते हैं कि हम 1-8 गंटा बरबाद हो जाता है अगर ऑन अपरॉक्स हम 2 गंटे दीन का बरबाद करते हैं तो आप वीक में देख सकते हो वीक 14 आवर्स हम वेस्ट कर रहे हैं और जैसे मैं जैसे मैंने फिट जी का जो सेशन लिया था उन्हें बताया था मैक्स टू मैक्स एक आयटी के लिए इस्पीरेंट हैं जो भी एक्स-वाइड कम्रीटिव की प्रिपेशन कर है उन्हें बताया था 27 आवर्स है मैक्स स्टड़ी के लिए और अगर 14 गंटे 2 गंटे करके बरबात कर रहे हैं तो क्या एक गलात है यह मैं मानता हूं कि ब्रेन को पूरे दिन बर में एक टाइम एक स्वाट चाहिए रिफ्रेश्मेंट का पर वह स्वाट ऐसा नहीं होना च अगर यह पूर्स करें लिए इस प्रेश्में इस प्रेश्मेंट करते हैं नहीं प्रेशन के टाइम बिल्फुल जिए अपने अनिस्टोल कर दिया था यह अधिक्टेविट कर दिया था मैक्सिमम तो मैस्म मेरे पास वाटसएप था वो भी फैमली में तो या बेसिक फोर ब और क्या फ्रेंड्स के चक्कर में आप उसका बेनिफिट है या बता सब्सादेश प्रेंट्स है जिससे दोस्तों का बेनिफिट जो लॉज भी दोनों है बेनिफिट यह जो तुमारे साथ के सूडेंट्स है उनसे हमेशा तुम सदी मेटिरियल डिसकस कर सकते हो हमेशा और जितना डिसकस करोगे उसने तो फाइदा उसमें नुकसान जैसे अब कुछ दोस्त होते हैं जो घर के पास होते हैं जो मतब कभी बुला लिया खाने बहार तो हमेशा यह होता है कि तुमारा शेडिल उसके चकर में खराब हो गया तो बाई चांस मतब कहना नीचे पर अगर तो नहीं पड़ रहा है उसका मालो वही टाइम ही है लीजर का वो तुम्हें भी खिच के लिए जा रहे तुमारा भी टाइम चेंज हो गया और जो लीजर टाइम जो तुमारा है उसमें तो तुम लीजर लोगे तो डबल बरबादी राट विंस और डिपेंड करता है स्प् जो कि कुछ बच्चे ऑप-Line में डिस्ट्राइब हो रहे हैं ए अं-पूलाइन की तो एक डिप्लीन होना जाए जो पी यह आए मोटिवेशन क्योंकि मोटिवेशन जैसे मैंने देखा है कि एक यूट्यू वीडियो देखा है यह मोटिवेशन देखा मैक्सिम्म वो मोटि स्रिक शेडियोल रहते हैं तो और कुछ आप एक सौट में बता दो कि बच्चों को क्या हल्फुल है क्या करना चाहिए कैसे पढ़ाई करने चाहिए कि डिसक्ट नहीं होना चाहिए मतलब अगर माक्स कमा रहे हैं तो लो फिल नहीं करना चाहिए आप देख सकते हो कि आज कल स् अगर आपका सेलेक्शन नहीं होता तो आप क्या करते हैं अगर मेरे के सिवाथ करें मैं बिलकुल प्रिपार करता नेक्स यह के लिए क्योंकि अभी मेरा फर्स्ट रॉप ही था परेंस भी मान गयते हैं तो उनके दरब से कोई प्रेशन लेना कोई और अला कि सब कहते हैं कि जैसे थर्ड पूर्फ के बाद सबके तरब से प्रेशन आता है कि यह नहीं हो रहा है कुछ और ले लो अब सब्सक्राइब क्योंकि अपना हाइली कॉंपटेटिटिव वर्ल्ड है तो सबका ऑविएस है कि सबका एक बार में दूबार में नहीं निकल सकते हैं तो इस चीज जैसे फर्स जो भी topper होते हैं और फर्स आंप्टों में निकलते हैं और करें में टॉपर की रिषय बहुत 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 आंघके पढ़ा प्र मुझे लगता है तोब गुझे लाएब ऑनन वह कापी एक्टिव रहतें सार्टिंग से फढ़ाई में फिर और ड्रॉपर ग्र तो धर पे रहके पढ़ना है कही सी और बी जगह में दूसरे शेहर में रहके पढ़ना है वो इक अलग stress देता है दिमाग और ड्रॉप करने के बाद obviously सोचते हैं कि जो भी college starting में मिल रहे लिए लिए तो उसमें फिर फिर्स preparation में mindset का रहता है हाई marks second third preparation में फिर मार्शक की बस हाई भी college में किसी तरह से तो फिर उसी साब से तो पर जालतर वैसा ही होए कि droppers जाता पर एसा नहीं बिल्कुल भी impossible नहीं है पर थोड़ा चलो बहुत बहुत थेंक्यों और बहुत वह बहुत पर इस तो मुद्द कि और यह जैसे मैंने आपको बताया था कि इस चैनल पर हम नई नहीं चीजे लाने की ज़़ुद कोशिस करेंगे और वैसे पहली बार मैंने इस मतलब नीट के एस्पिरेंट थें और फाइनली वह अपना एड्मिशन ले चुके हैं अपने ड्रीम कॉलेज नम्च में तो आपको जैसे पता इस चैनल पर हम लाइफ स्टडी करते हैं इसके साथ साथ मैं आपको बहुत सारे बच्चों की जो एस्पिरेंट कहलो तो जैसे ह बहुत सारी बच्चों की ज़र्नी द्रेंगे एक ऐसे मतलब उनके लाइफ में कहां से स्टागल क्या कह उनको जहलना पड़ा क्या था एक यसे चीजे थी और जैसे मैं चोटे-चोटे बच्चों से मैं स्टाइंग फ्रूं धुर्णी लान की कोसिस करूंगा और मतलब उनस जो भी चीजे पढ़ाई से रेलेटेड है, जो भी बेनिफिशल हो, जो भी नॉलिज़ेबल हो, जैसे हम कहीं ट्राइबलिं करते हैं, पढ़ने के लिए घर से बाहर जाना पढ़ता है, अपने पारेंट से दूर जाना पढ़ता है, बहुत सारी चीजे है, हम सारी स्थफ, whatever the things are related with studies, each and everything will be available on this YouTube channel, that is, I attends with Abhi, so please, guys, अपना प्यार, अपना समर्थन बोलो, अपना सपोर्ट बोलो, अपना जो भी हो, please, अप इस चैनल को बहुत सारा प्यार दें, और एक दुसरे तक अपने दुस्त तक फैलाने की कोशिस करें, thank you so much, guys, please, subscribe कर देना चैनल को, please,